इंडिया में इतना ट्रेंडिंग में कोई नेता पॉलिटीशन नहीं चल रहे हैं जीतने 15 दिरियंदर康ास्त्री चल रहे हैं सबसे पहला मेरा सिंपल कुंश्चन आप से ये हैं आप क्या पंडित दिरियंदर स्थ्री ये बारे में क्या ओपीनियन रखते हैं सबसे पहले उनकी तुलना किसी नेता किसे भी नेता से करने ही गलत है क्योंकि वो मान जी के अनन तो ऐसे व्यक्ति की तुलना किसी से करना अपने आप में गलत है और पूरा देश पूरा देश नहीं पूरा अभी शायत दिरिध्र साथ जी के साथ कड़ा है पूरे विश्म जहां जितने भी हिंदू नुन के साथ खड़े हैं और अभी उनकी कथा पांच जोलाई से आठ जोलाई उत्सक्राण होने वाली है पूरे दिल्ली के अंदर रहते हैं हर्सी के एक पल होने वाला है और आप समय आपकी चैनल के मादन सब्सक्राइब करता हूं उसमें आई ये दिरिंदर शास्त्री की कथा सु है कि वह यहां पर आएंगे और सलीके से रहना पड़ेगा और उसका विरोध उन्हों ने किया असरू लेकिन वहां पर जाता है यहां रिकोर्ड वहां पर बन गया इतना जन समूह आपर इखटा हुआ कि वहां पर सांस लेना लोगों को मुश्किल होगा 12-15 लाग की जन संक को आपके सवाल का जवाब मिलता आपको खुदी बात लाएं कितने सचे हैं कितना जूटे हैं तो देखिए जब क्या हुआ था जब हनुमान जी लंका देहन करने गए थे तो महां पर रावन की सेना ने उनको रोका था और हुआ कैता लंका देहन होके आई थी तो इससे अगर आ रहा है तो उसको देना पढ़ेगा ना सर पंडी दिरेंदर शास्त्री जीस तरह से घर वापसी करवा रहे हैं मुसलिमों को हिंदू परिवर्द धर्म परिवतन करवा रहे हैं क्या यह हैं नफरत प्लाने का काम नहीं क्योंकि जो सकते हैं भारत के सुनी मुसल्मान हैं भारत के सुनी मुसल्मान हैं वो कन्वर्टेड हैं आज जो मुसलिम कंट्रीज हैं साओधी अरेबिया उनको भारत के मुसल्मानों को मुसल्मान नहीं मानती तो अगर कोई अगर भटक गया है अपनी रहा से उसको घर वापसी करा दें तो यह भी धर्म का काम है तो शास इससी ट्रीक हाओ आपकों में देखकर बता देते कि आपके मन में क्या चल रहा है कि इस तरह से अगर वॉट टेक्नीक नहीं है यह जो खुद हैं जो वह मैजिशन बोल रहे हैं वो तो कहरें कि एक टीचनिक है एक कम्पेर करना सबसे जादा करता एक सिद्धी है वर्षों के तबस्या है वर्षों तक आरोफ लगाने वाले वर्षों के द्रपस्य को नहीं समझ सकते तो उसके लिए हनुमान जी को जानना पड़ेगा हनुमान 40 पड़ना पड़ेगा जो ये पड़े हनुमान 40 होई स diy साकी गोखरीशा तो भाई criticize पहले पड़ो फिर जानो तब आप मानोगे कि क्या सिद्धी है क्या नहीं